Hello friends, welcome to our channel. आज का टॉपिक है exercise 1B। Exercise 1A already हम हो चुक कर चुके हैं, आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। Link in description, please go and watch. Okay, first we need to discuss about exercise 1B। Before starting the chapter, first we need to discuss a little bit concept about related to this chapter. Okay, तो क्या है, सबसे पहले हम देखो बच्चों, अगर फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि हमारा कंटेंट आप तक जल्द पहुंच सके। हमारा सबसे पहले एक चीज़ जान लेना, आउटपुट टैक्स क्या होता है और इनपुट टैक्स क्या होता है। आउटपुट टैक्स स्टूडेंट, आउटपुट टैक्स उसको बोलते हैं जब आप जब आप अपने माल को सेल करते हैं तो कस्टमर से जो टैक्स आप लेते हैं उसको बोलता है आउटपुट टैक्स, यानी टैक्स ऑन सेल। ये चीज़ क्लियर आपको हो गया। अब हम बात करेंगे जो हमारा दूसरा जो पॉइंट है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है इनपुट टैक्स के बारे में। इनपुट टैक्स में क्या होता है, देखो आप या तो माल सेल करोगे या तो माल खरीदोगे। तो इनपुट टैक्स में जो माल आप खरीदते हो तो उस पर भी आप टैक्स देते हो, तो वो हो गया टैक्स ऑन परचेज, ठीक है। ये चीज़ आपको क्लियर तरीके से I hope हो गया, ठीक है। इस चीज़ को अगर आप कंसेप्ट क्लियर तरीके से समझते हैं तो फिर कोई आपको दिक्कत नहीं होने वाला है। स्टूडेंट, ये आपका क्वेश्चन नंबर 1 है एक्सरसाइज 1B से। Fill in the blanks when the goods services are sold. Goods यानी कोई भी सामान जो बेचे गए, sold for 15,000 under intra state transaction from station A to station B. देखो इंट्रा स्टेट ट्रांजेक्शन मतलब क्या हुआ, सेम स्टेट में ट्रांजेक्शन हो रहा है माल का, कितने में, 15,000 में, from station A to station B. Station A में जो उसका, अ, सेलिंग प्राइस क्या है, 15,000, और ये माल कहाँ जा रहा है, स्टेशन बी में जा रहा है। And the rate of GST is 12%। तो यहाँ पर as per GST system selling price as station A, तो स्टेशन ए पर जो उसका सेलिंग प्राइस कितना है, 15,000, यानी जो सेल आउट हुआ है स्टेशन ए से कितने में हुआ है, 15,000 में, ठीक है। इसका जो आंसर लिखेंगे, selling price as at station A rupees 15,000। दूसरा पॉइंट है हमारा, ये पॉइंट ए है, दूसरा पॉइंट है बी, यानी आपको सी जी एस टी निकालना है और एक निकालना है एस जी एस टी। ध्यान रखिएगा यहाँ पर माल सेम स्टेट में बेचा जा रहा है तो हम सेंट्रल जी एस टी भी निकालेंगे और स्टेट जी एस टी। टोटल जो जी एस टी दिया हुआ है हमारा, जी एस टी गिवन है 12% है, तो सेंट्रल को 6% जाएगा और स्टेट वाले को 6%। अब किसमें जो टैक्स लगता है, किसमें लगता है, उसके जो भी सेलिंग प्राइस है, कितना है सेलिंग प्राइस, 15,000, तो 6% ऑफ 15,000, तो यहाँ पर six by hundred multiply with 15,000, यहाँ पर दो ज़ीरो दो ज़ीरो कैंसिल, तो इसका जो आंसर आ जाएगा रुपीज़ सिक्स ज़ीरो छः तीन नौ सौ रुपीज़ नाइन हंड्रेड, ठीक है। अब जितना सेंट्रल को जाएगा उतना ही स्टेट को जाएगा, तो स्टेट का कितना होगा वो भी रुपीज़ नाइन हंड्रेड। ये भी चीज़ क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। सी पॉइंट में हम जाते हैं तो यहाँ पर बोल रहा है, सी पॉइंट में आप देखोगे तो cost price at station B, यानी CP at station, station B में, अब स्टेशन बी में जो पहुँच रहा है उसके लिए तो कॉस्ट प्राइस हुआ, तो कॉस्ट प्राइस कितना है यहाँ पर स्टेशन ए से जो माल गया स्टेशन बी में कितने में गया, पंद्रह हज़ार में, तो कॉस्ट प्राइस कितना पड़ा स्टेशन बी के लिए, वो आपका पंद्रह हज़ार। भले सेलिंग प्राइस है वो स्टेशन ए में है, लेकिन हम जब देखो जब हम माल बेच रहे हैं, जब हम माल बेच रहे हैं तो हमारा सेलिंग प्राइस हुआ ना। जैसे हम कोई सामान कोई भी चीज़ हम बेच रहे हैं, मान लो अगर हम आ, कोई बिस्कुट या कुछ भी सेल कर रहे हैं तो ये हमारे लिए सेलिंग प्राइस हुआ, लेकिन जो बंदा खरीद रहा है तो उसके लिए हम पूछेंगे कॉस्ट प्राइस कहलाता है वही चीज़। आई बस में, मान लो कोई बंदा खरीद रहा है तो कितना में खरीदा तो उसके लिए कॉस्ट प्राइस पड़ा, और हमने सेल कर रहे हैं ना तो मेरे लिए सेलिंग प्राइस हुआ। आई बस समझ में। तो cost price at station B ये हमारा आंसर हो गया पंद्रह हज़ार, फिफ्टीन थाउजेंड।
स्टूडेंट हमारा cost price at station B में जो हो गया वो फिफ्टीन थाउजेंड हो गया। और आगे आपका क्वेश्चन बोल रहा है, जो आप डी ऑप्शन पढ़ोगे तो उसमें लिखा है इफ़ प्रॉफिट पाँच हज़ार, अगर प्रॉफिट पाँच हज़ार मतलब कॉस्ट प्राइस में जो भी कॉस्ट प्राइस पड़ रहा है उसमें पाँच हज़ार प्रॉफिट रखता है तो selling price at station B में कितना होगा, तो पाँच हज़ार प्लस पंद्रह हज़ार ट्वेंटी हज़ार हो जाएगा, ट्वेंटी थाउजेंड हो जाएगा। तो क्लियर तरीके से समझ में स्टूडेंट याद रखिएगा जो cost price at station B में होगा वो आपका फिफ्टीन थाउजेंड होगा। अगर आप बुक में देखोगे तो वहाँ पर कुछ और आंसर दिया हुआ है, हम यहाँ पर जो बनाए हैं एक्चुअली वो बुक के अनुसार ही बना दिया गया है, ताकि क्योंकि बहुत लोग क्या होते हैं आंसर मिलाते हैं जो, लेकिन बहुत लोग आंसर मिलाते हैं लेकिन रियलिटी कुछ और है। यहाँ पर जो cost price at station B में होगा वो फिफ्टीन थाउजेंड होगा। अब बात कर रहा है जो ऑप्शन डी अगर आप पढ़ोगे तो वहाँ पर कह रहा है कि प्रॉफिट फाइव थाउजेंड रख रहा है, तो प्रॉफिट अगर पाँच हज़ार रखता है यानी फाइव थाउजेंड रखता है और आपका ये फिफ्टीन थाउजेंड, तो ये जो सेलिंग प्राइस जो हो जाएगा एट स्टेशन बी में जो होगा वो आपका ट्वेंटी थाउजेंड हो जाएगा। तो इस बात को समझिएगा। यहाँ पर हम आपको जो बुक के अनुसार जो आंसर दिया हुआ आंसर मिलाने, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट आंसर मिलाते हैं इसलिए ऐसा लिखना पड़ा है, लेकिन रियलिटी क्या है हम अपने बता दिया कि इसका जो आंसर होगा cost price at station B में जो होगा वो फिफ्टीन थाउजेंड और selling price at station B में जो होगा वो ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। तो स्टूडेंट हमने यहाँ पर जो सॉल्व किया है वो आपका यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं, बुक के अकॉर्डिंग आपका हमने सॉल्व कर दिया। बुक के अकॉर्डिंग जो प्रॉफिट आएगा यहाँ पर वो कितना आ जाएगा आप क्लियर देखिए देख सकते हैं, सोलह हज़ार आठ सौ प्लस पाँच हज़ार इक्कीस हज़ार आठ सौ, ये आपके बुक के अकॉर्डिंग है। लेकिन जो रियलिटी जो आंसर आना चाहिए वो आपका ट्वेंटी थाउजेंड आना चाहिए, ये भी चीज़ आपको क्लियर है, ठीक है। जो selling price at station B में होना चाहिए वो ट्वेंटी थाउजेंड होना चाहिए था, लेकिन अकॉर्डिंग टू बुक हम यहाँ पर बनाए हैं क्योंकि बहुत सारे लोग आंसर मिलाते हैं, इसलिए यहाँ पर जो आंसर आया है वो आ गया है twenty one thousand and eight hundred. Okay.
The same goods मतलब सेम सामान are moved under inter state. पहला था सेम स्टेट में हो रहा था, अब इंटर स्टेट मतलब अनदर स्टेट में जा रहा है। Transaction from station B to station C at the rate of, जो रेट ऑफ टैक्स लग रहा है कितना लग रहा है, 12%। तो जीएसटी निकालना है और आप cost price at station C निकालना है, ठीक है।
स्टूडेंट आगे अगर हम देखेंगे तो ये जो गुड्स है इसको, ये जो गुड्स है इसको सेल आउट किया जाता है स्टेशन बी से स्टेशन सी में। तो स्टेशन बी में जो उसका सेलिंग प्राइस है वो है आपका 20,000। तो यहाँ पर जो जीएसटी होगा हमारा वो twenty, twelve percent of twenty thousand आपको यहाँ पर निकालना है, ठीक है। तो 12% ऑफ, अ, जो हमारा 20,000 होगा वही हमारा जीएसटी यानी गुड services tax होंगे, ठीक है। ये चीज़ क्लियर समझ में आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर जो हम, अ, निकाले हैं आईजीएसटी, क्योंकि यहाँ पर, अ, स्टेट चेंज हो रहा है तो इसलिए इंटीग्रेटेड जीएसटी लग रहा है। इंटीग्रेटेड जीएसटी बोलो या सिर्फ जीएसटी बोलो बात बराबर है, लेकिन 12% ऑफ 20,000 लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम बुक के अकॉर्डिंग, क्योंकि आंसर मिलाना है तो बुक के अकॉर्डिंग यहाँ पर लिख लिए हैं, ठीक है। तो I hope आपको क्लियर तरीके से समझ में आना चाहिए, समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर एक्चुअली लिखना था हमको twelve, 12% ऑफ 20,000, ओके।
जो हमारा 12% ऑफ 20,000 जो निकलेगा वो हमारा 2400 निकल जाएगा, क्लियर तरीके से आईजीएसटी निकल जाएगा, यानी इंटीग्रेटेड जीएसटी कितना 2400, ठीक है। ये चीज़ क्लियर है।
तो स्टूडेंट आगे हमारा बोलता है कि cost price at station C. तो आपको बता दें यहाँ पर जो से, ए, जो हमारा स्टेशन बी से जो माल सेल आउट हुआ है वो 20,000 में हुआ है। तो cost price at station C में जो होगा वो इसका आंसर क्या होगा, 20,000। इस बात को आप क्लियर तरीके से समझ लीजिए, कोई कन्फ्यूज़न मत रखिए। देखिए बहुत सारा कन्फ्यूज़न होगा तो दिक्कत होगा। और यहाँ पर हम जो भी सॉल्यूशन किए हैं अपने कॉपी में, ये आपके बुक के अकॉर्डिंग जो आंसर मिलाना था इसलिए हम करने, अ, किए, क्योंकि लोग क्या होता है आंसर ही मिलाते हैं, इसलिए ऐसा करना पड़ा है, ठीक है। I hope ये चीज़ आपको क्लियर तरीके से समझ में आएगा।
Piece goods services are sold from Agra to Kanpur for 20,000 and then from Kanpur to Jaipur if the rate of GST is 18%। देखो रेट, टैक्स तो हर जगह पे करना है ना,
आगरा से कानपुर जाएगा तब भी टैक्स लगेगा, कानपुर से जयपुर जाएगा तब भी टैक्स लगेगा, समझे।
And the profit made at Kanpur, Kanpur में जो प्रॉफिट बन रहा है 5000 एंड आपको सॉरी बोल रहे find, find the net GST payable by the dealer at Kanpur. जो कानपुर में जो डीलर है उसके द्वारा जो नेट जीएसटी है जो पे किया गया वो कितना है वो बता रहा है, पूछो, अ, वो आपको बताना है। The cost of good services at Jaipur, झुकेगा नहीं साला, जल्दी से क्वेश्चन बनाते हैं, ओके। सबसे पहले हम लिखेंगे सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस फटाफट लाइक कर दें, नहीं तो हम झुक सकते हैं, इसलिए लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें। अगर ज़्यादा अगर आपको आ, बहुत अच्छा लग रहा है या बहुत आप हमको सपोर्ट करना चाह रहे हैं दिल से, तो उसके लिए शुक्रिया। तो कितना है हमारा सेलिंग प्राइस इन आगरा, वो है ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। अब कह रहा है सेलिंग प्राइस इन आगरा, तो कॉस्ट प्राइस यानी आ, कह रहा है कि good service are sold from Agra to Kanpur, तो कॉस्ट प्राइस जो होगा इन कानपुर, कानपुर कितना होगा, रुपीस ट्वेंटी थाउजेंड। क्लियर है। अच्छा, टू जयपुर, कानपुर टू जयपुर क्या बोल रहा है, if the rate of GST is अठारह percent, eighteen percent and profit made at Kanpur में कितना प्रॉफिट है, फाइव थाउजेंड। सबसे पहले अब हम क्या करेंगे, इनपुट जीएसटी निकालेंगे। Input GST for for dealer at Kanpur. अच्छा, आगरा से माल कहाँ आ रहा है, कानपुर में, कितना, बीस हज़ार में। अब कानपुर वाला आ, कुछ कितना आपका यहाँ पर प्रॉफिट रख रहा है, तो यहाँ पर जो प्रॉफिट रख रहा है वो पाँच हज़ार रख रहा है, तो ये प्रॉफिट रखेगा तो जयपुर में जाएगा कितना, जयपुर के, जयपुर के लिए तो कॉस्ट प्राइस ही जब बीस हज़ार प्लस पाँच हज़ार प्रॉफिट रखा तो जयपुर के लिए तो पच्चीस हज़ार हो गया, इसका जो कॉस्ट प्राइस हो गया। समझते हैं। तो इनपुट जीएसटी, इनपुट मतलब क्या होता है, जब आप माल खरीद खरीद रहे हो, जब आप माल खरीद रहे हो तो उसके लिए टैक्स दे रहे हो। तो यहाँ पर जब ये कानपुर जो हो रहा है, जो डीलर, ये कानपुर में जो डीलर है, ये जब माल खरीद रहा है तो टैक्स तो दे रहा होगा ना। अब जो सेलिंग प्राइस है बीस हज़ार, उसी में ना टैक्स देगा, तो यहाँ पर हो जाएगा अट्ठारह परसेंट ऑफ बीस हज़ार, तो eighteen by hundred multiply with बीस हज़ार, या दो जीरो दो जीरो कैंसिल, इसको सॉल्व थर्टी सिक्स हंड्रेड। अब जब ये माल खरीद रहा था तो ये हमारा इनपुट जीएसटी हो गया, या इनपुट टैक्स बोल सकते हैं इसको, जो भी बोलो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब ये माल कानपुर में आया तो अब ये माल जयपुर में जा रहा है समझो, तो जयपुर में जब जा रहा है तो जयपुर वाला से भी तो इसमें टैक्स दे, देगा, वो भी कितना देगा, अठारह परसेंट ही देगा। तो एक तो हुआ इनपुट, एक आउटपुट। जब सेल करने पर टैक्स ले रहा है और टैक्स और जब खरीद रहा है तो फिर फिर भी टैक्स पे करना पड़ रहा है ना। कुल मिलाकर जो टैक्स जा रहा है वो गवर्नमेंट को ही जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको बोलेंगे, क्योंकि सेल करते समय इसको टैक्स मिल रहा है, तो इसके लिए आउटपुट टैक्स बोलेंगे या आउटपुट GST फॉर डीलर कितना है, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं
अट्ठारह परसेंट ऑफ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, अट्ठारह percent of twenty five thousand, eighteen by hundred multiply with two five एक दो फोर फाइव डबल ज़ीरो। अब यहाँ पर अगर आप क्वेश्चन रीड करोगे तो बोल रहा है कि the net GST payable by the dealer at Kanpur, तो नेट जीएसटी जो निकलेगा हमारा at net GST, net GST by dealer at Kanpur, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो रुपीज़, ये जो आउटपुट जीएसटी है माइनस इनपुट जीएसटी करना पड़ेगा, यानी rupees four five double zero minus rupees three six double zero, इसको घटा देंगे तो हमारा सिंपली रुपीज़ का जीएसटी निकल जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत, नो प्रॉब्लम। अब बोल रहा है the cost of goods services goods at Jaipur, Jaipur में इसका क्या कॉस्ट, तो सिंपली समझिए, अब जयपुर वाला तो किसी को सेल नहीं करने जा रहा है ना, तो जयपुर के लिए जो कॉस्ट पड़ेगा वो, क्योंकि अब जयपुर, अब, अब जयपुर किसी को सेल करने नहीं जा रहा है, यहाँ पर एंड हो गया जयपुर तक, तो ये पच्चीस हज़ार का अट्ठारह पर पच्चीस हज़ार तो इसका सेलिंग प्राइस हुआ, उसमें अट्ठारह परसेंट जुटेगा तो कॉस्ट पड़ेगा इसके लिए जयपुर का। तो जो जयपुर के लिए हमारा cost of goods at Jaipur कितना आएगा, वो आ जाएगा आपका twenty five thousand, twenty five thousand plus अट्ठारह percent of two five double zero, यानी twenty rupees two five triple zero plus rupees four five double zero, तो रुपीज़ टू नाइन फाइव ज़ीरो। ये हमारा आंसर हो गया क्लियर तरीके से। ठीक है, ये हमारा थ्री नंबर है, कह रहा है goods services are sold from Kota यानी Rajasthan to Mumbai for twenty thousand, यानी कि, अ, ये जो सेल आउट किया जाता है कितना में गुड्स को, कोटा टू मुंबई कितना ट्वेंटी थाउजेंड में। देन फ्रॉम मुंबई से पुणे गुड्स आता है, if the rate GST, rate जो लग रहा है रेट ऑफ जीएसटी है twelve percent and the profit made at Mumbai, Mumbai वाले में जो आया माल उसमें जो प्रॉफिट कमाया वो कितना फाइव थाउजेंड प्रॉफिट रखा। Then the find the net GST paid at Pune if the dealer at Pune is the end user. अब जो, अ, जो डीलर है पुणे में, जो डीलर है वो एंड यूज़र है, मतलब वो फिर सेल नहीं करेगा। ठीक है, थोड़ा सा देख लेते हैं यहाँ पर, ये है हमारा कोटा यानी राजस्थान। अब गुड्स बेचे गए राजस्थान को, कोटा को, कोटा से मुंबई, ठीक है, कितना में बेचा गया, टू जीरो एक दो तीन। फिर मुंबई से उसी गुड्स को बेचे गए हैं कितना में, पुणे में, कितना में, पाँच परसेंट, मतलब पाँच परसेंट बोल रहे पाँच हज़ार रख के, यानी टू फाइव तीन गो जीरो। और जीएसटी ऐसे कितना दिया हुआ है, ट्वेल्व परसेंट। तो कह रहा है find the net GST paid at Pune. Poona तो लास्ट हो गया, तो नेट जीएसटी पुणे के द्वारा जो भी टैक्स दिया गया है वो टैक्स आपको नेट टैक्स निकालना है, ठीक है। आराम से निकालेंगे, कोई इसमें दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे सेलिंग, सेलिंग प्राइस इन कोटा कितना है, बराबर रुपीस ट्वेंटी थाउजेंड। देखो टैक्स पे कितना करना पड़ रहा है वो तो पता है आपको, बारह परसेंट, बारह परसेंट ये चीज़ तो आपको पता है। जब आप बेचिएगा तब भी टैक्स देना होगा, अगर आप सेल कर रहे हैं तो सामने वाला टैक्स देगा, मतलब टैक्स आपको हर जगह से देना ही है, बिना टैक्स दिए कुछ नहीं होगा। आप सेल करो, अगर आप सेल कर रहे हो तो भी टैक्स दे रहे हो, अगर आप सामान खरीद रहे हो तो भी टैक्स देना ही है। आई बात समझ में, ये चीज़ क्लियर समझ लीजिए। अब ये जो गुड्स है कोटा से मुंबई में आया, कितना मुंबई वालों के लिए कितना पड़ा, कॉस्ट प्राइस इन मुंबई कितना, वो रुपीस ट्वेंटी थाउजेंड। अच्छा ये क्या कर रहा है मुंबई वाला, पाँच हज़ार प्रॉफिट रख रहा है, तो selling price, selling, selling price five thousand rupees two five एक दो तीन। अब बोल रहा है नेट जीएसटी, नेट जीएसटी। अब जब सेलिंग प्राइस मुंबई में पच्चीस हज़ार, तो ये मुंबई से यहाँ पूना में आया, तो कॉस्ट प्राइस जो होगा, कॉस्ट प्राइस इन पूना में कितना होगा, वो हो जाएगा आपका रुपीस पच्चीस हज़ार। तो बोल रहा है कि फाइंड द नेट जीएसटी, तो net GST, net GST paid at Pune, ठीक है, कितना, सिंपली समझिए, ये जो, जो भी इसका जो कितना कॉस्ट पड़ रहा है यहाँ पर पूना में कितना में आ रहा है, पूना के लिए जो कॉस्ट प्राइस पड़ रहा है पच्चीस हज़ार, इसका अट्ठारह परसेंट जोड़ना पड़ेगा, अट्ठारह परसेंट ना नेट जीएसटी दे रहा है, इसी का ना अट्ठारह परसेंट, जो भी हमारा ये जो है अमाउंट इसी का अट्ठारह परसेंट, सॉरी अट्ठारह बोले बारह परसेंट, तो बारह परसेंट ऑफ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड।
यही हमारा इनपुट हो गया। इनपुट मतलब क्या, जब माल खरीदते समय आप जो टैक्स दे रहे हो वो इनपुट टैक्स हो गया ना, तो बारह बाय यही ना, यही ना आप खरीद रहे हो, इतने में ना खरीद रहे हो, यही तो हमारा सेलिंग प्राइस है। आप खरीद रहे हो तो आपके लिए कॉस्ट प्राइस पड़ा, तो यहाँ बारह बाई हंड्रेड इंटू पच्चीस हज़ार double zero double zero cancel, solve solve किए तो रुपीज़ थर्टी लगभग थ्री थाउजेंड आएगा, ठीक है। तो ये आपका net GST paid at Pune. अब आपको क्वेश्चन बोल रहा है कि if the dealer at Pune is the end user, वो तो पता है, find the net GST paid at Pune, if the net GST paid at Pune, ये तो हो गया, ये हमारा थ्री थाउजेंड आंसर निकल गया, ठीक है। चौथा नंबर क्वेश्चन है, ए एक डीलर है इन बनारस में जो कि यूपी में पड़ता है, ही सप्लाईज गुड सर्विस वर्थ, वो बेचता है सामान को वर्थ जिसका कीमत कितना आठ हज़ार रुपये, यानी सेलिंग प्राइस है बनारस में उसका आठ हज़ार रुपये, टू डीलर बी। अब डीलर, सॉरी डीलर <laughs> बोल रहे हैं, it was done by mistake, dealer B in Agra UP, dealer B in turn, dealer B भी सप्लाई करता है उसी गुड को डीलर सी को इन पटना में, अदर स्टेट में, एट अ प्रॉफिट ऑफ बारह सौ प्रॉफिट रखे। Find the input and output taxes for dealer C under GST system if the rate of, अब देखो डीलर सी, देखो अब डीलर सी किसी को सेल नहीं करता, यहाँ पर डीलर सी जो है ना किसी और को नहीं बेच, बेच, अब जब सेल ही नहीं करता, देखो समझो जब आप माल खरीद रहे हो, जब आप माल खरीद रहे हो तो उस केस में आप इनपुट टैक्स दे रहे हो, जब आप माल बेच रहे हो तो आउटपुट टैक्स दे रहे हो। अब यहाँ पर डीलर सी तो बेच रहा ही नहीं है ना, तो आउटपुट टैक्स तो जीरो हो जाएगा, इनपुट टैक्स ही निकालेंगे ना इसका, है ना। चलिए समझते हैं थोड़ा। ये ए डीलर है, ये माल सेल करता है बी डीलर को। अच्छा ये जो माल सेल करता है कितना में, आठ हज़ार रुपये में। सब में टैक्स तो सब में रखना है, अट्ठारह परसेंट टैक्स जीएसटी तो देना ही पड़ेगा, उसका कोई ऑप्शन थोड़ी है। अच्छा फिर बी जो है ना, बी भी सप्लाई कर देता है सी को। अच्छा बी जो सप्लाई करता है कितना, बारह सौ का प्रॉफिट रख लेता है, बड़ा होशियार इंसान है, बारह सौ रुपये का प्रॉफिट, ठीक है, बारह सौ प्रॉफिट रख लेता है, ठीक, ये भी चीज़ क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे पहले सबसे पहले लिखेंगे selling price, selling price of good in A dealer कहाँ पे, बनारस में है ना, बनारस में है। कितना सेल, सेलिंग प्राइस इसका आठ हज़ार रुपया, यानी बनारस में है इसका सेलिंग प्राइस जो है आठ हज़ार रुपया है। अब बनारस से यहाँ बी, ये बन, ए, ये जो ए है ना, ए डीलर है वो बनारस में बैठा हुआ है, और जो बी डीलर है वो आगरा में बैठा हुआ है, छुप कर बैठा नहीं है वो हमको पता नहीं। सी जो डीलर है, सी जो डीलर है वो पटना में बैठा हुआ है, ठीक है। और ए जो डीलर है वो कहाँ है, बनारस, लिख देते हैं। तो selling price of goods in Banaras कितना, रुपीज़ एट थाउजेंड। देखो फटाफट वीडियो को लाइक भी करो, है ना। आप लोग लाइक नहीं करोगे ना तो हम मोटिवेट नहीं रहेंगे, और मोटिवेट करने के लिए आपको देखो हम आपको मोटिवेट नहीं करेंगे, आपको ही मोटिवेट करना होगा। आई बस उनमें अगर आप करोगे तभी कुछ होगा मेरा। तो cost price of goods in Agra कितना है, रुपीज़ एट थाउजेंड, ठीक है। अब आगरा को इस इतना रुपया कॉस्ट पड़ा, तो आगरा वाला क्या किया, आगरा वाला ने इसमें बारह सौ का प्रॉफिट रखा, यानी सेलिंग प्राइस इन आगरा कितना, आठ हज़ार प्लस बारह सौ कितना हुआ, नौ हज़ार दो सौ, यानी बिरानवे सौ। ये है सेलिंग प्राइस इन आगरा। तो यहाँ पर, यहाँ पर बोला है कि output taxes, uh, for the dealer D, uh, dealer C. तो यहाँ पर जो देखो हम ऑलरेडी बता दिए थे कि आउटपुट टैक्स नहीं लगेगा, क्योंकि ये सी किसी को बेच रहा नहीं है, ये खरीद रहा है लेकिन बेच किसी को नहीं रहा है, इससे खरीद रहा है बी से। तो कितना में खरीद रहा है, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो selling price of goods in Agra ये आपका, अ, nine two, nine two double zero है। तो इसके लिए जो कॉस्ट पड़ेगा, कॉस्ट प्राइस, हम्म, ऑफ गुड्स, अच्छा वो तो समझ में आ रहा है आपको कॉस्ट प्राइस कितना पड़ेगा इसको, ठीक है। Price of goods in Patna, Patna में कितना उसका कॉस्ट प्राइस पड़ा, रुपीज़ नाइन टू डबल ज़ीरो, ठीक है। आपको मेन, अ, मेन आपको नेट gst निकालना है, तो नेट gst इसी का आपको नेट gst मतलब इस, इसी का आपको अठारह परसेंट, जाहिर सा बात है जब यहाँ से, यहाँ से बिरानवे सौ में आपको कॉस्ट पड़ रहा है तो आप जाहिर सा बात है, अ, ये जो सेलिंग प्राइस है आपका नाइन्टी नाइन मतलब नाइन टू डबल जीरो जो कि आगरा में, अब जाहिर सा बात है ऐसे माल फ्री में थोड़ी आ गया होगा, टैक्स भी तो पे किए होंगे आप, gst टैक्स भी तो दिए होंगे तो उस बिरानवे सौ का। तो यहाँ पर जो टैक्स पे करोगे आप कितना पे करोगे, अट्ठारह परसेंट, तो अट्ठारह परसेंट ऑफ बिरानवे सौ तो कितना हो जाएगा, अट्ठारह बाई हंड्रेड मल्टीप्लाई विथ बिरानवे डबल जीरो। सॉल्व करते हैं इसको, नेट gst लिखो या यहाँ पर आप लिखना चाहे तो अगर आप इनपुट, इनपुट टैक्स लिख सकते हैं, इनपुट टैक्स, ठीक है, वो आपका पड़ गया। और आउटपुट जो पड़ेगा, आउटपुट जो पड़ेगा, आउटपुट टैक्स, वो आपको इनपुट टैक्स कितना आ गया आपका, रुपीज़ वन सिक्स फाइव सिक्स, ठीक है। और आउटपुट टैक्स आपको ज़ीरो पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये फिर आप किसी चीज़, फिर आप तो सेल नहीं कर रहे हो ना किसी और को, आप खरीद रहे हो और ख़रीदने पर टैक्स दे रहे हो। आपका ख़रीदने पर जो कॉस्ट प्राइस पड़ रहा है कितना पड़ रहा है, बिरानवे सौ, उस पर जाहिर सा बात है बिना खरीदोगे तो कुछ ना कुछ तो उसका टैक्स भी तो दोगे, तो उसी पर ना टैक्स दोगे। यही हमारा, आप खरीद रहे हो तो आपके लिए कॉस्ट प्राइस हुआ, सामने वाला बेच रहा है तो उसके लिए सेलिंग प्राइस हुआ। जैसे selling price of goods in Agra बिरानवे सौ, आप खरीद रहे हो तो कॉस्ट प्राइस पड़ा, अब इसी में आपको टैक्स पे करना है, ठीक है।
स्टूडेंट ये क्वेश्चन नंबर फाइव है, क्या कह रहा है, A is a dealer in Meerut, he supplies good serve, goods या services worth fifteen thousand to a dealer B. A कोई डीलर है जो कि मेरठ में रहता है, वो गुड्स को सप्लाई करता है डीलर बी में, कितना में, फिफ्टीन थाउजेंड में। डीलर बी कहाँ है, रतलाम में रहता है, MP. Dealer B in turn supplies the same good service to C in Jaipur, sorry Jabalpur MP at a profit of three thousand, तीन हज़ार रुपया प्रॉफिट रखकर ये बेच देता है, ठीक है, डीलर सी को। If the rate of tax GST is अठारह percent, eighteen percent, find the cost of goods service to the dealer C in Jabalpur, assuming that the dealer C does not sell the goods, यानी डीलर सी जो है उसको सेल नहीं करता गुड्स को, and find the net, find the net tax payable by dealer B. तो हमने यहाँ पर सिंपली, uh, बढ़िया से समझा दिया। यहाँ पर selling price of goods by dealer in Meerut में कितना इसका सेलिंग प्राइस है, वो फिफ्टीन थाउजेंड है। Cost price of goods by dealer B in Ratlam वो फिफ्टीन थाउजेंड होगा। अब क्योंकि यहाँ पर जो selling price of goods in Ratlam है ये अपना तीन हज़ार रुपये प्रॉफिट रखकर बेचेगा, तो ये आपका selling price of goods in, goods by dealer B in Ratlam वो आपका अट्ठारह हज़ार होगा, यानी बेच देगा इतने में। तो कॉस्ट प्राइस ऑफ, अब ये जो डीलर बी है डीलर सी को बेचता है, तो डीलर सी के लिए जो कॉस्ट प्राइस पड़ेगा, अब जाहिर सा बात है अट्ठारह हज़ार, क्योंकि डीलर सी अब कोई सेल करने वाला नहीं है, तो जाहिर सा बात है ये डीलर सी, ये जो डीलर सी अब, अब इसको यूज़ करेगा, अब इसको फिर दोबारा सेल नहीं करेगा, तो डीलर सी के लिए जो टोटल कॉस्ट पड़ेगा वो अट्ठारह हज़ार प्लस एटीन परसेंट ऑफ अट्ठारह हज़ार जो हमारा जीएसटी है, गुड services tax है, तो इसको जोड़िएगा तो ये कॉस्ट प्राइस जो गुड्स का पड़ेगा बाय डीलर सी को इन जबलपुर में जो है डीलर सी, उसको कितना पड़ेगा, इतना पड़ेगा। अब आपको आगे बोल रहा है कि जी नेट जीएसटी निकालने बोल रहा है, ध्यान देखो नेट जीएसटी निकालने बोल रहा है, नेट टैक्स बोल रहा है। तो यहाँ पर input, input tax by dealer B को कितना देना पड़ रहा है, तो अट्ठारह परसेंट ऑफ फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है, देख सकते हैं आप। ये हमको क्या निकालना है, यहाँ पर हमने आपको जैसा कि बताया आपको net tax payable by dealer B निकालना है। तो हम देखेंगे input, input tax by dealer B. Input tax मतलब क्या होता है, जब आप माल खरीदते हो तो उस केस में कितना आप टैक्स पेमेंट करते हो। तो माल कौन खरीद रहा है, डीलर बी।
डीलर बी जो खरीद रहा है cost price of goods by dealer B in Ratlam कितना 15,000, तो इसका 18% इसको इनपुट टैक्स देना, मतलब इसको टैक्स देना पड़ेगा, तो वही इनपुट टैक्स हो जाएगा हमारा बाय डीलर बी 18% ऑफ 15,000, ये हमारा 2700। और आउटपुट क्या होता है, जब आप माल बेच रहे हो तो उस पर भी टैक्स देना पड़ता है। तो यहाँ पर जो डीलर बी है इसको माल सेल कर दिया तो कितना पड़ रहा है 18,000 रुपया, ठीक है, अरे 18,000 में ना सेल किया तो output tax by dealer B 18% of 18,000, तो ये हो गया थर्ड 3240। अब इनका जो डिफरेंस आएगा वही हमारा नेट टैक्स आ जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से हमारा क्वेश्चन नंबर बन गया। If you like it then please share and subscribe our channel. Thanks for watching this video.